Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, मैं Physical Education की chapter wise MCQs most important questions का प्रैक्टिस करा रही हूँ, चाहे वह किसी भी स्टेट का एग्जाम हो, TGT, PGT, KVS, NVS, CLT, Rajasthan PTI, DSSB, सभी एग्जाम्स के लिए वेरी इंपॉर्टेंट हैं। और इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोज प्रीवियस ईयर MCQs questions के बनाए गए हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। सभी क्वेश्चंस आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। एंड दोस्तों, जो मैं चैप्टर वाइज एमसीक्यूज प्रैक्टिस करा रही हूँ उसको डेली बेसिस पे देखना न भूलिएगा। तो दोस्तों, आज का टॉपिक है ओलंपिक। यह पार्ट वन है ओलंपिक से रिलेटेड। जैसे कि शारीरिक शिक्षा के इतिहास से रिलेटेड एमसीक्यूज क्वेश्चन पांच पार्ट में मैं बना चुकी हूँ। आज यह ओलंपिक का पार्ट है जो पार्ट वन है। तो दोस्तों, क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि क्वेश्चन वन है कि प्राचीन कालीन ओलंपिक की शुरुआत कब और कहां से हुई थी? तो जैसा कि दोस्तों आप सबको पता है कि प्राचीन ओलंपिक सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व ओलंपिया के मैदान से शुरू हुआ था और सात सौ छिहत्तर से तीन सौ चौरानवे तक चला। ठीक है, सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व से तीन सौ चौरानवे ईस्वी तक चला, यानी कुल दो सौ तिरानवे ओलंपिक संपन्न हुए। और तीन सौ चौरानवे ईस्वी में क्या हुआ था कि रोम के तत्कालीन सम्राट थियोडोसियस प्रथम ने इसको, इसके स्टेडियम को ही तोड़वा दिया था, इसको रोक लगा दिया था, इस खेल पर रोक लगा दिया। यानी कि सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व से तीन सौ चौरानवे तक कुल दो सौ तिरानवे ओलंपिक संपन्न हुए और तीन सौ चौरानवे ईस्वी में रोम के तत्कालीन सम्राट थियोडोसियस प्रथम ने इस पर रोक लगा दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन कालीन ओलंपिक की किन दो महापुरुषों ने शुरुआत करने में मदद की? तो इसमें मदद किया था ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, पिसेट्स एंड एलियंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन कालीन ओलंपिक आयोजित होने वाले क्षेत्र को क्या कहा जाता था? तो जिस एरिया में, क्षेत्र में प्राचीन ओलंपिक आयोजित होता था उस क्षेत्र को सेक्रेड एल्टिस बोला जाता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन ओलंपिक किस देवता के मंदिर के पास आयोजित होते थे? तो दोस्तों यह जीएस तथा हेरा, ठीक है, जीएस देवता की पत्नी का नाम हेरा था, ठीक है, तो जीएस देवता एंड हेरा के याद में आयोजित किया जाता था, ठीक है, उसके सम्मान के लिए, ठीक है, जीएस और हेरा के सम्मान में आयोजित किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन ओलंपिक के खेल आयोजित होने वाले महीने को क्या कहा जाता था? यानी कि प्राचीन ओलंपिक जिस महीने में आयोजित होता था उस महीने को क्या बोला जाता था? तो उस महीने को हीरोमैनिया बोला जाता था, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पांच ईसा पूर्व ओलंपिक के दौरान कौन सा प्रसिद्ध इतिहासकार आया था? तो कौन आया था? हेरोडोटस। जैसा कि दोस्तों हेरोडोटस को इतिहास का पितामह भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन कालीन ओलंपिक के दौरान किस कवि ने विजय खिलाड़ियों के लिए कविताएं लिखी? तो किस कवि ने? तो पिंडार कवि ने। जैसा कि दोस्तों प्राचीन कालीन ओलंपिक में होता क्या था कि एक कवि होता था पिंडार, जो विजेताओं के सम्मान में कविता गाया करता था, विजय खिलाड़ियों के सम्मान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन कालीन ओलंपिक के दौरान किस मूर्तिकार ने विजय खिलाड़ियों की संगमरमर की मूर्ति बनाई है? तो दोस्तों कौन बनाई थी? बनाया था फिडियास ने। जैसा कि प्राचीन कालीन ओलंपिक में एक मूर्तिकार हुआ करता था जिसका नाम फिडियास था। वह क्या करता था कि जो भी विजेता खिलाड़ी होता था उन सभी विजेताओं की संगमरमर की मूर्ति बनाया करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन कालीन ओलंपिक का प्रथम विजेता खिलाड़ी वन स्टेट दौड़ में भाग लिया था, तो वह कौन था जो प्राचीन ओलंपिक खेलों का सर्वप्रथम विजेता था? तो वह था कोरोबल, ठीक है, एक धावक था वन स्टेट दौड़ का, ठीक है। एंड दोस्तों आधुनिक ओलंपिक खेलों का भी सर्वप्रथम विजेता एक धावक ही था जिसका नाम जेम्स जेम्स कोनोली था, ये ध्यान में रखिएगा, अमेरिका का एक धावक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन कालीन ओलंपिक में खेल आयोजित होने वाले स्थान मंदिर की पुजारिन को क्या कहा जाता था? तो दोस्तों प्राचीन कालीन ओलंपिक एक मंदिर की पुजारिन होती थी जिसको डेमेत्रा बोला जाता था। ठीक है, जिसको क्या बोला जाता था? डेमेत्रा। और उस वह मंदिर की पुजारिन जो होती थी वह वही एक स्त्री होती थी जो खेल में अंदर जा सकती थी, नहीं तो प्राचीन कालीन ओलंपिक में महिलाओं के लिए खेल देखना भी वर्जित था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन कालीन ओलंपिक में उद्घोषक को क्या कहा जाता था? तो दोस्तों जो प्राचीन कालीन ओलंपिक था उसमें जो उसकी उद्घोषणा करता था तो उसके उद्घोषण को उद्घोषक को स्पोंडोफोरी कहा जाता था। क्या कहा जाता था? स्पोंडोफोरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन कालीन ओलंपिक में रथ दौड़ के मैदान को क्या कहा जाता था? तो प्राचीन कालीन ओलंपिक में रथ दौड़ के मैदान को हिप्पोडर्म बोला जाता था। ठीक है, क्वेश्चन है कि प्राचीन कालीन ओलंपिक में विजय खिलाड़ियों को किस पेड़ की टहनियों से निर्मित मुकुट पुरस्कार के रूप में दिया जाता था? तो दोस्तों प्राचीन कालीन ओलंपिक में जो भी खिलाड़ी विजय होता था उसको ओलिव यानी कि जैतून के पत्ते की मुकुट बना करके पहनाया जाता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सी महिला प्राचीन कालीन ओलंपिक के नियम को तोड़ते हुए दर्शक दीर्घा में जा बैठी? तो वह कौन सी महिला थी दोस्तों? फेरानाइस महिला थी जो अपने पुत्र पीसी डोरस जो बॉक्सिंग का खिलाड़ी था उसकी प्रतियोगिता में भाग लेते हुए देखने के लिए इस नियम को भंग किया। यानी पहली महिला थी जिसने ओलंपिक खेल को देखा, ठीक है, और इस नियम को तोड़ा। जो नियम था कि महिलाओं के लिए देखना वर्जित था तो इसको तोड़ने वाली थी फेरानाइस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फेरानाइस नामक महिला ने ओलंपिक के नियम तोड़कर अपने बेटे तथा किस खेल को देखा? तो दोस्तों उसके बेटे के नाम था पीसी डोरस और वह बॉक्सिंग खिलाड़ी था, बॉक्सिंग खेल को देखी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन कालीन ओलंपिक में अधिकारी गणों को क्या कहा जाता था? तो दोस्तों प्राचीन कालीन ओलंपिक में जो अधिकारी गण होता था, अधिकारी गणों को हेलन डिकोई बोला जाता था। दोस्तों यह क्वेश्चन एलटी ग्रेड 2018 में पूछा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुक्केबाजी तथा कुश्ती के मिश्रित खेल को क्या कहा जाता था? तो दोस्तों मुक्केबाजी तथा कुश्ती के मिश्रित खेल को पैनक्रेशन बोला जाता था। क्या बोला जाता था? पैनक्रेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस राजा ने प्राचीन कालीन ओलंपिक के आयोजन पर रोक लगाई? तो दोस्तों किस राजा ने लगाई थी? तीन सौ चौरानवे ईस्वी में रोम के सम्राट थियोडोसियस प्रथम ने लगाया था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थियोडोसियस प्रथम नामक राजा किस देश का शासक था तथा उसने प्राचीन कालीन ओलंपिक पर किस सन में रोक लगाई? तो दोस्तों यह ध्यान में रखिएगा, तीन सौ चौरानवे ईस्वी है, ईसा पूर्व नहीं है, ठीक है। तो जो थियोडोसियस प्रथम था किस देश का शासक था? रोम का शासक था और उसने प्राचीन ओलंपिक पर कब रोक लगाई? तो तीन सौ चौरानवे ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए, ए यहाँ पे सही होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन कालीन ओलंपिक को आधुनिक काल में किस व्यक्ति ने सबसे पहले पुनः शुरू करने का विचार किया? तो विचार किया गटमट ने, जबकि शुरू किसने किया? कुबर्टिन ने, बैरन पियरे डी कुबर्टिन ने 6 अप्रैल अठारह सौ छियानवे को शुरू किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आधुनिक कालीन ओलंपिक का पितामह किसे कहा जाता है? तो पियरे डी बैरन कुबर्टिन को आधुनिक कालीन ओलंपिक का पितामह कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने ही 6 अप्रैल अठारह सौ छियानवे को आधुनिक ओलंपिक खेल एथेंस में पैनाथेनिक स्टेडियम में शुरुआत किया।
इस प्रकार बैरन पियरे डी कुबर्टिन को आधुनिक कालीन ओलंपिक का पितामह कहा जाता है। दोस्तों इन्होंने ही आईओसी
इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी
की स्थापना 23 जून अठारह सौ चौरानबे में पेरिस के सरबोन नामक स्थान पर किया और इसका मुख्यालय लोसाने स्विट्जरलैंड है और आधुनिक ओलंपिक को स्टार्ट करने के उद्देश्य से और इस प्रकार इन्होंने 6 अप्रैल अठारह सौ छियानवे को प्रथम आधुनिक ओलंपिक शुरू किया एथेंस के पैनाथोनिक स्टेडियम में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुबर्टिन किस देश के निवासी थे दोस्तों? तो ये फ्रांस के निवासी थे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रैक्टिस होगा, पार्ट टू नेक्स्ट वीडियो में होगा दोस्तों। ये वीडियो आपको कैसा लगा, I hope कि आपको समझ में आता होगा दोस्तों। कैसा लगा वीडियो मुझे कमेंट में जरूर बताइए और किस टॉपिक में वीडियो चाहिए उसको भी बताइए, क्योंकि दोस्तों वैकेंसी आपकी निकल चुकी है यूपी टीजीटी की तो डेली बेसिस पे तैयारी पे लग जाइए। सीट बहुत ही कम है दोस्तों पिछले वैकेंसी के मुताबिक, तो आपको जी जान से लगना होगा, डेली बेसिस पे प्रैक्टिस कीजिए। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।